हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ kaju katli ki resipie. देखिए, दिवाली पर ज़्यादातर सभी के घरों में काजू कतली आती है, तो फिर क्यों ना इसे घर पर बनाया जाए। तो उसी की रेसिपी आप सभी के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो यहाँ देखिए, मैंने 250 ग्राम ले ली है मूंगफली की गिरी, 100 ग्राम ले ली है काजू, और ये छोटी कटोरी से मैं 1.5 कटोरी ले लूँगी चीनी। तो इस नाप के साथ काजू कतली की जो रेसिपी है बिल्कुल परफेक्ट होगी। तो सबसे पहले मैंने यह मूंगफली को एक फ्राई पैन में डाल लिया है भूनने के लिए। तो मूंगफली के दाने को हम अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि इसका छिलका सारा आसानी से निकल जाए। इसे बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर भून लेना है। जब ये अच्छे से भुन जाएगा तो उसके बाद इसका सारा छिलका निकाल देना है। अब ये हमारे मूंगफली दाना भुन गया है, तो मैं इसे एक प्लेट में निकालूंगी, ठंडा होने के लिए साइड रख दूंगी। और उसके बाद हल्के से मैं काजू को भी भून लूँगी। अब फिर इसी फ्राई पैन में मैं डाल दूंगी काजू, और काजू को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ 2 से 3 मिनट तक चलाना है बिल्कुल धीमी आंच पर, जिससे कि ये थोड़े क्रिस्पी हो जाएं और आसानी से पीस जाएं। तो देखिए, काजू को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, इनका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। तो 2 से 3 मिनट तक ही इन्हें चलाना है। अभी देखिए हमारे काजू हो गए हैं, तो हम गैस को बंद कर देंगे। मैंने गैस को बंद कर दिया है, काजू को भी साइड रख देंगे। अब तब तक हम अपनी मूंगफली का छिलका निकाल लेते हैं सारा। इस तरीके से हाथ से मसलते हुए अच्छे से सारा मूंगफली का छिलका निकल गया है हमारा। ये देखिए, इस तरीके की हमारी मूंगफली हो गई है। ये अब हमारी मूंगफली तैयार है, तो हम इसमें डाल लेंगे अपने काजू। अब इसी में मैंने काजू डाल दिए हैं। अब इसे मिक्सी के जार में डालकर हम अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने जार ले लिया है, जार में डाल दूंगी। आप थोड़े चाहे तो थोड़े थोड़े कर कर भी पीस सकते हैं। अगर ज़्यादा नहीं है तो एक बार में पीस लीजिए, और अगर ज़्यादा है तो थोड़े थोड़े करके पीसिए, बिल्कुल बारीक पीस लीजिए। अभी हमारी मूंगफली और काजू पीसकर तैयार हो गए हैं काजू कतली के लिए। तो चलिए, अब ये मैंने निकाल लिया है एक प्लेट में। ये देखिए, ये अब हमारा तैयार हो गया है।
अब यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में डाल दूँगी डेढ़ कटोरी चीनी। ये देखिए, डेढ़ कटोरी चीनी डाल दी है मैंने। थोड़ा सा डाल दूँगी इसमें आधा कप पानी। अब इसकी एक तार वाली चाशनी हम तैयार कर लेंगे। अभी देखिए चीनी में उबाल आ गया है। तो जब तक हमारी चाशनी एक तार की नहीं हो जाती तब तक हमें इसे पकाना है। ये चाशनी हमारी तैयार हो गई है। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरीके की रखनी है ये। ये देखिए, ये एक तार की चाशनी हमारी है। तो इसी तरीके की चाशनी तैयार करनी है और गैस को बंद कर देना है। तो दो से तीन मिनट तक इसे ठंडा होने देना है और उसके बाद डाल देने हैं इसमें मूंगफली और काजू पिसे हुए। तो ये देखिए, यहाँ मैंने ये सारे डाल दिए हैं इसमें। अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स करूँगी। तो जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा वैसे वैसे इसका एक डो तैयार हो जाएगा। तो इसे अच्छे से इस तरीके से मिलाने, मिला लेना है। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो उसके बाद डाल देना है इसमें एक चम्मच देसी घी। देखिए, काजू कतली जब हम मार्केट से लाते हैं तो ये काफ़ी महँगी आती है, लेकिन जब हम इसे घर पर बनाते हैं तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम खर्च में तैयार हो जाती है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। इसे बहुत ही आसानी से कोई भी बना सकता है, इसमें कोई भी जमने या ना जमने का कोई रिस्क नहीं है। तो ये देखिए, डो हमारा तैयार हो गया है। इसमें डाल दूँगी मैं देसी घी। यहाँ पर मैंने देसी घी डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और मिक्स करने के बाद इसे हम शेप देंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो चलिए अब हम अपनी काजू कतली की शेप की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैंने एक पिन्नी ले ली है, इसे दो साइड से काट लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। अब मैं अपना ये पेस्ट डाल दूंगी पिन्नी के अंदर इस तरीके से। यहाँ पर मैंने सारा पेस्ट डाल दिया है। तो अब इस तरीके से पिन्नी से मसलते हुए अच्छे से इसे बहुत ही सॉफ्ट बना लेना है। जैसे जैसे आप इसे मसलेंगे वैसे ही इससे चिकनाई निकलेगी, तो ये सॉफ्ट होता चला जाएगा। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। और जब ये पूरी तरीके से इस तरीके का हो जाएगा, ये देखिए, तो इसे हम बेलन की हेल्प से शेप दे देंगे।
ये देखिए कितना अच्छा हमारा ये काजू कतली का पेस्ट तैयार हुआ है कि बहुत ही अच्छा सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया। इसे काजू कतली की शेप की बराबर ही मतलब पतला फैला लेना है। अभी देखिए ये तैयार हो गया है। अब इसके हम चारों तरफ से निकाल देंगे किनारे चाकू की हेल्प से, जिससे कि हमारी काजू कतली की शेप बिल्कुल मार्केट जैसी आएगी। अभी मैंने किनारे निकाल दिए हैं। तो अब ये देखिए यहाँ पर ये हमारी काजू कतली की मैं शेप दे रही हूँ। तो इस तरीके से काजू कतली की शेप दे देंगे। अगर आप चाहें तो इस पर चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर चांदी का वर्क यूज नहीं कर रही हूँ क्योंकि हम चांदी का वर्क का भगवान को भोग नहीं लगाते हैं। अभी मैं आपको दिखा दूंगी कि कितनी अच्छी हमारी काजू कतली तैयार हुई है। ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसी। तो आप भी ट्राई कीजिए और आप सभी को मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ।